वो जो रेजिस्ट्राद ने नोटिस दिया है वो तो बिल्कुल बेबुनियाद है उसमें उनको कोई अधिकार नहीं है एक तो Constitution में इस पश्ट लिखा हुआ है कि अब खुआ है कि अब कानून में नहीं है कि अब करो तो तेस्ट एक एह एक उनियन हो सकता है तीसरा एक सबस्ट के लिए एक उनियन को नहीं है इसा वह कोई कानून नहीं है इंडस्ट्री के लिए एक होना चाहिए तो इंडस्ट्री में मल्टी यूनिट्स भी हो सकते हैं और कई यूनिट्स को मिला के एक यूनियन बन सकता है वैसे देखा जाए तो बहुत पुराना 94 का केस है गुद्राग स्थी इλε्क्रिसिटी बोड़ वहां पे इस मश्च कहा है कि सिर्फ कॉन्ट्राक्ट वर्कर्ज ही नहीं पर कॉन्ट्रायक्त वर्कर्ज को अर शर्मेरा मनाने का दिमांड है। वो सिर्फ पर्मिनट वर्कर्ज क करना है यह दिमांड तो एक उनियन में नहीं होएंगे तो यह दिमांड कैसे करेंगे तो यह बिल्कुल गलत है उसको चैलेंज करना चाहिए आई कोड़ हमने भी युनियेंज बनाए हैं हमने एंगौस्तान लीवर के युनियन Love कर को भी लिया था काई दूसरे युनियन में कांट्रेक्ट वर्कर को भी लिया है इसी में भी बर्क और ईौन्तवर कर और युकाई नों और honestly और इक युनियन्न में क territor . फ्रीटर्ण हर रिटर्स जाता है बिल्कुल रिटर्स जाता है क्यों नहीं रिटर्न तो फड़ना पड़ता है तो यह सरी के यह को पहला मामला नहीं तक्रोड प्रेंग को प्रेंगे दर्ना यही है कि उनको मामले करने पड़ेंगे, जाना पड़ेंगे, लड़ना पड़ेंगे, जीत तो उनकी जरूर है, यह हम भोल सुने हैं। अच्छा, आपुछ सुझाओ देंगे? मैंने कहा है उनको कि एक रिट फाइल करना चाहिए, यह चैलेंज करना चाहिए, यह बिल्कुल बेबुनियाद है और यह एक तरीके से बुलिंग है, तो यह नहीं होना चाहिए, और मुझे यकीन है कि यह ऐसे रेजिस्टर पे स्ट्रिक्चर पास किया।